नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस video में जानकारी प्राप्त करेंगे कि aam khaane ke baad कौन सी चीज़ें ना खाएँ जो हमारे सेहत को नुकसान से बचा सकें। तो दोस्तों, अक्सर लोग ये पूछा करते हैं कि aam khaane ke baad क्या-क्या नहीं खाना चाहिए, क्या aam khaane ke baad दूध पीना चाहिए या नहीं, dahi खाएं कि नहीं खाएं, इस तरह से कई क्वेश्चन लोग करते हुए नज़र आ जाते हैं। तो दोस्तों, aam यदि ज़्यादा खा लें तब भी दिक्कत। तो दोस्तों, साथ में यदि aam के और भी कोई चीज़ खा लेंगे तो कुछ न कुछ उसका रिएक्शन हो जाता है। तो दोस्तों, जैसा कि aam हमारे आहार का एक तगड़ा हिस्सा है और यदि उसका कॉम्बिनेशन गलत हो गया तो वो नुकसान दे सकता है। Aam को फलों का राजा भी कहा जाता है और ये पोषण तथा स्वाद से पूरी तरह से भरा होता है। गर्मी के दिन आते ही aam का सभी लोगों को बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो हर तरह से aam का स्वाद मज़ेदार तो होता ही है। बच्चे तो एक बार यदि शुरू कर देते हैं खाना तो वो खाते ही रह जाते हैं। हालांकि aam का अधिक सेवन सही भी नहीं है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। लेकिन क्या आपको पता है कि aam khaane ke baad कुछ चीज़ों को कभी नहीं खाना चाहिए, नहीं तो शारीरिक परेशानी का सामना ज़रूर करना पड़ेगा। दोस्तों, जान लेते हैं कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो aam khaane ke baad कभी भी भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। सबसे पहले कोल्ड ड्रिंक का नंबर आता है। दोस्तों, अगर आप aam खाकर तुरंत कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तो सावधान हो जाइए। Aam और कोल्ड ड्रिंक मिलकर पेट में hanikaarak रिएक्शन कर सकते हैं। Aam और कोल्ड ड्रिंक दोनों में ही शुगर होती है, जो कि शरीर में ब्लड शुगर को अचानक खतरनाक स्तर तक पहुंचा सकता है। इसलिए कोल्ड ड्रिंक aam के बाद पीने की यदि आदत है तो कृपया इसको छोड़ दें, वरना काफ़ी नुकसान हो सकता है। दोस्तों, दूसरी चीज़ है dahi. दोस्तों, aam khaane ke baad dahi बिल्कुल भी नहीं लें, क्योंकि dahi और aam एक साथ मिलकर पेट में ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं, जिसको कि इंग्लिश में सी ओ टू भी कहते हैं। इससे आपको पेट की समस्याएँ और भी बढ़ सकती हैं। तीसरी चीज़ है पानी। यदि आप aam खाते ही तुरंत पेट भर कर पानी पी लेते हैं तो आगे से ऐसा कदापि न करें। aam ही नहीं, किसी भी फल को खाने के तुरंत बाद पानी पीने से हमेशा बचना चाहिए। इस तरह फल पचने में अधिक समय लगता है, इससे आपको अपच की परेशानी भी हो सकती है। aam खाकर पानी पीने से आपके पेट में गैस, दर्द या सीने में जलन संबंधी कई भयंकर समस्याएँ हो सकती हैं। चौथी चीज़ है मसालेदार खाना। कुछ लोग डिनर के साथ aam khana काफ़ी पसंद करते हैं। ऐसा करने से आपको सीने में जलन और पेट में गड़बड़ी हो सकती है। इसके अलावा मसालेदार खाना खाने से आपकी त्वचा भी ख़राब हो सकती है। विशेष तौर पर aam खाने के बाद बहुत से लोग हरी मिर्च भी खाते हैं, तो ऐसा कदापि ना करें। बहुत से लोग सलाद में मिर्च का या इसका अचार का प्रयोग करते हैं, तो कम से कम दो से चार घंटे तक कृपया हरी मिर्च खाने से बचें। aam तुरंत खाते ही मिर्ची खाने से पेट में भयंकर तकलीफ़ हो सकती है। जलन, दर्द, रिएक्शन सहित सूजन भी आपको हो सकती है, इसलिए इस तरह की चीज़ों से बचें। पांचवी चीज़ है करेला। दोस्तों, aam खाने के बाद करेला तो बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से जी मिचलाना, उल्टी होना, सांस लेना जैसी भयंकर समस्याएँ हो सकती हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये पाँच चीज़ें aam खाने के बाद कतई न लें। एक बार फिर से आपको दोहरा देता हूँ। कोल्ड ड्रिंक, dahi, पानी, मसालेदार खाना और करेला। इन चीज़ों को aam खाने के बाद भूल कर भी इस्तेमाल न करें और यदि इस्तेमाल करना है तो कम से कम एक से दो घंटे के बाद इस्तेमाल करें। और इन टिप्स को यदि आप फॉलो करेंगे तो आप हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे और aam का जो फ़ायदे आपके शरीर के लिए होते हैं वो आपको पूरी तरह से मिल जाएँगे। ऐसा नहीं है कि aam आप खाने ही छोड़ दें कि ना आपको नुकसान करेगा। aam के फ़ायदे बहुत हैं, लेकिन बहुत ही हिसाब से। इन चीज़ों का कम्बिनेशन aam के साथ न करें जो हमने इस video में जाने। तो दोस्तों, ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे video को भी लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।